जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता दी। दीपावली की रात्रि के बाद घर पर अगर कोई तंत्र किया गया है या कोई काली शक्ति आपके साथ लगा दी गई है, कोई मुठवार आप पर छोड़ दिया गया है, कोई घायल छोड़ी गई है, कोई काला मुठ आपके जीवन पर लगा दिया गया है, तो ये सब एक ही रात्रि में खंड हो सकता है। कैसे? दीपावली पर आपके ऊपर प्रतिक्रिया करी गई थी, दिवाली के ऊपर आप पर काम किया गया था, आपके परिवार को खराब करने के लिए, आपके घर को तबाह करने के लिए, आपके घर में उचाटन मच जाए, आपके घर के अंदर जो है आप स्वयं रह ना पाओ। तो आप इन सभी चीजों से एक ही कार्य से बच सकते हो। क्या करना है, किस तरीके से करना है, मैं समझाता हूं। ध्यान से वीडियो में एंड तक बने रहना। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलना, ताकि आने वाली हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आपने कुछ लौंग लेनी है, कुछ लौंग लेनी है, कुछ काली मिर्च लेनी है और कुछ लौंग, कुछ काली मिर्च और एक एक जायफल, ग्यारह जायफल लेने हैं। अब क्या करना है, किस मंत्र का जाप करना है, किस तरीके से करना है, सारी जानकारी देता हूं, समझिए। देखिए, करने वाला व्यक्ति तंत्र विद्या का परिक्रिया रूप से कार्य करेगा आपके ऊपर, आपके परिवार के ऊपर खराब करने के लिए उसने कुछ ना कुछ तो किया होगा। अगर किया हुआ होगा तो ये कार्य आपको बचा देगा। आपको क्या करना है, आपको मंत्र, आपको मंत्र लेना है। कौन सा मंत्र लेना है? ओम हम हनुमते रुद्रात्मकाय हूं फट स्वाहा। ये मंत्र नहीं है, एक पावरफुल एनर्जी है। स्वयं पंचमुखी हनुमान जी की सिद्ध शक्ति रूपेण का मंत्र है ये। इस मंत्र से अगर आपके ऊपर कोई काली विद्या का कार्यक्रम किया गया होगा तो वो खंड खंड होने लग जाएगा। कैसे होगा, किस प्रकार से होगा, समझिए। आपने एक हवन तैयार करना है। हवन में एक गाय का उपला ले लीजिए और सात लकड़ी शमी की लेनी है, तीन लकड़ी पीपल की लेनी है और सात लकड़ी शमी की, तीन लकड़ी पीपल की और एक नवग्रह का पैकेट आपको पंसारी से मिल जाएगा। हवन के अंदर जो सामग्री आपने लेनी है वो सामग्री जो है मार्केट से जो मिलती है वो तो ले लेना, उस सामग्री के अंदर गाय का घी मिलाना है और उसी सामग्री के अंदर जो है आपको पंचमेवा, थोड़ी सी पंचमेवा जिसमें नारियल का बुरादा भी हो, वो भी घिस के उसके अंदर डाल देनी है। अब जब आप हवन करोगे, ओम हम हनुमते रुद्रात्मकाय हूं फट स्वाहा, दो लौंग, एक काली मिर्च और ये कार्य आपको करना है। ग्यारह पान के पत्ते ये लेने हैं। जब आप माला का जाप कर रहे हो तो जाप करते करते बीच में एक पान का पत्ता, एक जायफल और तीन लौंग और दो काली मिर्च अपने ऊपर से सात बार वार कर। अगर किसी के ऊपर शक की निगाह लगती है, आपको ये लगता है कि आपके परिवार के इस सदस्य के ऊपर ये तंत्र प्रतिक्रिया कर दी गई है या इस प्रकार के कार्य किया गया है, तो ये ले, ये उतारा उसके ऊपर से भी वार कर आपने उस हवन में डाल देना है। ग्यारह बार ये आहुति देनी है पान के पत्तों के साथ।
ग्यारह बार आहुति देने से आपके परिवार पे, और जो दो थोड़ी सी लौंग ली है आपने, उसका हवन कंटिन्यू करते जाना है। एक हाथ में जैसे पति पत्नी बैठ गए, वो लौंग का कार्य करे और एक काली मिर्च, दो लौंग आप सामग्री के साथ कार्य करें और शमी की लकड़ी भी डालते रहें घी में लगाकर। तंत्र बड़े से बड़ी काली विद्या, बड़ी से बड़ा घोर, बड़ा से बड़ा मुठवाड़ अगर आपके परिवार पर किया गया होगा तो वहीं से स्तंभित होने लग जाएगा। देखिए, जब कोई व्यक्ति क्रिया करता है किसी भी परिवार को बर्बाद करने के लिए, कि उसका उद्देश्य ये होता है कि सामने वाले व्यक्ति के परिवार के कार्य के लिए मैं ये काम करूं, लेकिन अगर आप तुरंत तुरंत उसके ऊपर उसका मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तुरंत तैयार रहते हो तो कोई व्यक्ति कितना भी प्रयास कर ले, लेकिन आपके ऊपर प्रयास नहीं कर पाएगा, आपका अट्टहास नहीं कर पाएगा, आपके परिवार का नुकसान नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि आप अलर्ट थे, आप पहले ही जागृत थे, आपने दीपावली की रात्रि भी कार्य किया, आपने छोटी नरक चतुर्दशी के दिन भी आपने कार्य किया और दीपावली के बाद भी आप कार्य है। अब दिन कौन सा लेना है? भैया दूज का दिन ले सकते हो, भैया गोवर्धन पूजा का दिन ले सकते हो, और उसके बाद नहीं है तो शनिवार का दिन भी ले सकते हो। इस दिन भी आप एक हफ्ते के बीच बीच में ये कार्य कर दीजिए। अगर तब भी अगर आपको शांति ना हो तो मैं mehandipur balaji जा रहा हूं, मेरे साथ mehandipur balaji भी जोड़कर चल सकते हो। आठ तारीख को mehandipur balaji में आठ नवंबर को दरबार लगा रहा हूं। आठ का दरबार लगेगा, नौ का दरबार लगेगा, दस का दरबार लगेगा। वहां पे सभी का कार्यक्रम जो है स्वयं करवाता हूं। अगर किसी ने कुछ भी किया हो, मेहंदीपुर की मैंने डेट क्यों रखी दीपावली के बाद? क्योंकि ये जो समय है ऋतु परिवर्तन का होता है, अदल और बदल का होता है। करने वाला व्यक्ति आपके परिवार का नुकसान करने के लिए कोई कोई ना कोई हथकंडा जरूर अपनाता है, और जब व्यक्ति सामने वाले का नुकसान करने के लिए कोई हथकंडा रहता है तो उसका इलाज भी होता है। अगर आपको अपने इष्ट देव पर पूर्ण विश्वास है, अगर आपको अपने अपने आराध्य देव पर पूर्ण विश्वास है, तो वो किसी ना किसी रूप में ये वीडियो आपके सामने जरूर आ जाएगी, क्योंकि परमात्मा की कृपा उन्हीं व्यक्तियों को प्राप्त होती है जिनके हृदय में चौबीसों घंटे अपने इष्ट के प्रति समर्पण रहता है। जब आप ये हवन करोगे, हवन की जो थोड़ी सी राख है किसी पीपल के नीचे जाकर दबा देना अपने पूरे परिवार के ऊपर से सात दफा वार कर, और बाकी राख जो होगी वो जल में प्रवाहित कर देना। करने वाला ने सब काम किए, लेकिन आपने तर्क उतारा कर कर उसका किया हुआ सारा चीज उतार ली। क्यों? ये काम करने वाला व्यक्ति कर गया है, आपने पहले ही सचेत रहे हो। आप आप जब जा, जब सचेत रहे हो तो सामने वाले की एक नहीं चलेगी। मैंने ऐसे बहुत सारे केस देखे जो दीपावली के बाद कुछ समय क्या होता है, कईयों को महसूस होता है, कईयों को नहीं होता है। कई बार कई विद्याओं के तहत कार्य किया जाता है जिसके कारण आपको पता भी नहीं लगता कि हमारे साथ कोई चीज लगा दी गई है या कोई चीज लगा दी, कोई चीज लग गई है। ऐसा ही एक केस मेरे पास बीच में आया था पिछले साल दीपावली पर, उनकी लड़की के साथ ऐसी प्रतिक्रिया हुई थी। लड़की को दिक्कत हो गई दीपावली के बाद, लड़की को दिक्कत हुई, उन्होंने सोचा वो कुछ और धर्म को मानते थे, उन्होंने इस कार्य को नहीं किया और ना ही इस चीज को इग्नोर किया। एक हफ्ता डेढ़ हफ्ते तक लड़की मान लो जिंदी रही, उसके बाद लड़की जो है चल बसी। वो कहते हैं अचानक ये क्या हुआ, लेकिन यही चीज अभी सोचो अगर वो समझ जाते, क्योंकि अचानक बिल्कुल जवान लड़की, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई समस्या नहीं। लोग मारसन प्रयोग भी करते हैं, उच्चाटन करते हैं, तंत्र करते हैं और काली विद्याओं का सहारा लेकर आपके परिवार का नुकसान करने की कोशिश करते हैं। आपको तो इन विद्याओं का ज्ञान ही नहीं है, आपको तो पता ही नहीं है ये विद्याएं हैं कौन सी और मेरे परिवार पर क्यों छोड़ी जा रही है, किस लिए छोड़ी जा रही है। आपको अगर इन बातों का कुछ भी नहीं पता है तो मैंने जो ये बात आपको बताई है, इस बात को अपने जीवन में अपना लीजिए, अपने जीवन में अपना लीजिए और फिर अपने परिवार की रक्षा के लिए कार्य कीजिए। और फिर देखिए आपके ऊपर करने वाली शक्ति कोई भी कैसे भी किसी भी तरीके का वार किया गया हो, देखो अगर हम कुछ ना करें ये हमारी गलती है। करने वाले व्यक्ति ने हमारे प्रति कार्य किया, हमने उसका उतारा भी कर लिया, अब परमात्मा के ऊपर बात है वो हमें किस रूप में बचाते हैं। तो परमात्मा बचाते हैं तभी ये वीडियो आपके सामने आ रही है, और अगर आ रही है तो इसको हाथ से मत जाने दीजिए, इसे अपनाइए और जो उपाय मैंने इस वीडियो में बताए हैं उन उपायों को कीजिए। और उसके बाद देखना, ये जो हवन कर रहे हो ना आप, और ये जो मंत्र है, इस मंत्र को मत छोड़ना। इस मंत्र के ग्यारह मंत्र का जाप जो है प्रतिदिन कीजिए, और अगर एक माला प्रतिदिन की जाती है तो ये समझ लेना आपके ऊपर करने वाली विद्या भी जो व्यक्ति किसी भी प्रकार की करेगा वो स्तंभित होने लग जाएगी, खंड खंड होने लग जाएगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलना। तो बोलिए जय सीताराम, जय माता दी।